प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी की नीरव मोदी और मेहुल चौकसी पर काफी दिनों से टेढ़ी नजर है और अब इसी के मद्देनजर प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने पीएनबी घोटाले के मुख्य आरोपी नीरव मोदी, मेहुल चौकसी समेत अन्य आरोपियों की 218 करोड़ से भी अधिक संपत्ति को जब्त कर लिया है। ईडी ने यह कार्रवाई पीएमएलए कोर्ट में दोनों के पेश न होने के बाद की है। कोर्ट ने घोटाले के मुख्य आरोपी नीरव मोदी और उसके मामा मेहुल चौकसी के खिलाफ नॉन बेलेबल वारंट जारी किया है। इंटरपोल ने पिछले दिनों उसके खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया था। तेरह हजार करोड़ रुपए से ज्यादा के पीएनबी घोटाले में ईडी मनी लॉन्ड्रिंग की जांच कर रहा है। बता दें कि इससे पहले भी ईडी ने नीरव मोदी, उसके भाई और अन्य लोगों की छह सौ सैंतीस करोड़ रुपए की संपत्ति को जब्त किया था। नीरव मोदी की ये संपत्तियां भारत और भारत से बाहर चार अन्य देशों में थी। देश में जनवरी 2018 में इस स्कैम का पता चला था। नीरव मोदी और उसके मामा मेहुल चौकसी ने पीएनबी की मुंबई स्थित ब्रेडी हाउस ब्रांच के अधिकारियों की मिलीभगत से घोटाला किया गया था। दोनों ने फर्जी लेटर ऑफ अंडरटेकिंग के जरिए बैंक से रकम लेकर विदेशों में ट्रांसफर की। मामला खुलने के बाद दोनों ही आरोपी देश छोड़कर भाग गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नीरव ब्रिटेन में है, जबकि मेहुल एंटीगुआ में रह रहा है। दोनों के सरेंडर से जुड़े मामले में भारत सरकार लगातार जुटी हुई है।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो आप Bharat Tak को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही लाइक कीजिए हमारे वीडियोस और शेयर कीजिए।